सो आइए एक प्रॉब्लम लेकर उसे सॉल्व करते हैं। ये थ्योरेटिकल प्रॉब्लम है, बिना नंबर के बिना इसको समझने का प्रयास करते हैं। मैं ऐसे ही ऐसे मैं ये बता दूं कि इस कोर्स में मैंने बहुत सारे सोर्स यूज़ किए हैं, बहुत सारे डिफरेंट बुक से जानकारियाँ ली हैं, बट Cost Curve के बारे में जो जानकारी ज़्यादातर जो है वो हॉल वेरियन के इंटरमीडिएट माइक्रो इकोनॉमिक्स से आ रही है, है ना। तो इसी बुक में एक प्रॉब्लम है जिसमें है कि एक फर्म है, उसके दो, उसके पास दो प्लांट है, फर्म के पास दो प्लांट है और दोनों में डिफरेंट डिफरेंट तरह का कोर्स का स्ट्रक्चर है। इस फर्म को टोटल वाई यूनिट प्रोड्यूस करना है, तो कॉस्ट मिनिमाइज करने के लिए वो कितना प्लांट वन में प्रोड्यूस करे और कितना प्लांट टू में प्रोड्यूस करे। तो हम कह सकते हैं कि प्लांट वन में जो कॉस्ट स्ट्रक्चर है वो सी वन के द्वारा दिया जा रहा है और वाई वन प्रोड्यूस हो रहा है, तो टोटल कॉस्ट जो है फर्म वन में वाई वन प्रोड्यूस करने का C one as a function of Y one आएगा। उसी तरह से टू में अगर वाई टू प्रोड्यूस किया जा रहा है और यहाँ पे कॉस्ट स्ट्रक्चर सी टू है, तो यहाँ पे टोटल खर्च जो है सो सी टू वाई टू आएगा। तो हमारे पास प्रॉब्लम हो जाएगा कि हम मिनिमाइज करें सी वन वाई वन को plus C two Y two को। अगर और भी एक प्लांट होता, तीसरा भी प्लांट होता, तो हम कह सकते थे C three Y three, but अभी समझने के लिए हम लोग दो ही प्लांट रखेंगे, है ना। दो प्लांट से समझ लेंगे तो देखेंगे कि तीसरा प्लांट होने पे हमें क्या करना है और इसे मिनिमाइज करना है y1 और y2 के सापेक्ष में, और हमारा कंडीशन होना चाहिए कि y1 प्लस वाई टू जो है सो y के बराबर होना चाहिए। चूँकि y1 और y2 दोनों सिस्टम के अंदर आ, खुद खोजा जा रहा है क्या होगा, तो ये जो ओवरऑल जो है एक ही हमारे पास पैरामीटर है, तो जो हमारा ओवरऑल मिनिमाइज्ड कॉस्ट आएगा वो y पे डिपेंड करेगा। तो हम कैलकुलस का टेक्निक यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि इस कोर्स में हम लोग कैलकुलस यूज नहीं कर रहे हैं, तो हम लॉजिकली सोचे कि कैसा होना चाहिए। मान लीजिए कि फर्म वन में टोटल हम y1 प्रोड्यूस किए, y1 star, and firm two में y2 स्टार प्रोड्यूस किए, और इससे क्या होगा कि मान लीजिए कि लास्ट यूनिट फर्म वन में प्रोड्यूस करने का कितना खर्च आया, वही तो मार्जिनल कॉस्ट होगा, है ना, लास्ट यूनिट प्रोड्यूस करने का। उसी तरह फर्म टू में जो लास्ट यूनिट प्रोड्यूस करने का खर्च होगा वो वाई टू स्टार होगा। अब इसको कंपैरिजन करके देखें, तीन पॉसिबिलिटी है कि ये बड़ा है, पहला वाला फर्म में जो मार्जिनल कॉस्ट आ रहा है दूसरे वाले फर्म में जो मार्जिनल कॉस्ट आ रहा है उससे बड़ा है, बराबर है या छोटा है। शुरुआत करते हैं कि यहाँ पे मार्जिनल कॉस्ट बड़ा है, तो अगर मार्जिनल कॉस्ट बड़ा है और फर्म प्लांट वन में वाई स्टार प्रोड्यूस कर रहे हैं, उसकी जगह हम Y star one minus one ही प्रोड्यूस करें और दूसरे में Y star two plus one produce करें। चूंकि यहाँ एक कम प्रोड्यूस करेंगे, यहाँ पे हमारा खर्च कितना कम हो जाएगा, M C one Y star one, इतना खर्च कम हो जाएगा। और यहाँ पे हमारा खर्च जो है वो इतना बढ़ जाएगा, है ना। और अगर ये छोटा है इससे तो टोटल हमारा खर्च कम हो गया। तो ये ऑप्टिमल जहाँ पे हो रहा हो allocation plant one and plant two में वाई स्टार वन एवं वाई स्टार टू का, ऐसा कि ये वाला बड़ा हो जाए इससे, तो हम ऑप्टिमाइजेशन नहीं कर रहे हैं। सिमिलरली अगर बड़ा की जगह छोटा हो जाए तो भी हम एक यूनिट यहाँ से हटा करके इधर ले आए तो हमारा खर्च कम हो जाएगा। सो हम अपने खर्च को कम से कम करना चाहते हैं तो जहाँ जितना प्रोडक्शन हो रहा है उस लेवल पे दोनों का मार्जिनल कॉस्ट बराबर होना चाहिए, तभी हम ऑप्टिमाइजेशन कर पा रहे हैं। तो इससे हमें कंडीशन मिल गया कि M C one Y star one हमारा सीमांत लागत जो प्रोडक्शन का लेवल है प्लांट वन में और हमारा सीमांत लागत जो प्रोडक्शन का लेवल है प्लांट टू में, दोनों बराबर होना चाहिए, तभी हम खर्च कम कर पा रहे होंगे। तो ये बात अच्छे से हमें समझना चाहिए। इससे पहले हम Cost Curve के बारे में डिस्कशन खत्म करें, हम एक और चीज़ों को देखें कि जो हमारा शॉर्ट रन Cost Curve जो है, शॉर्ट रन कॉस्ट जो है और जो लॉन्ग रन कॉस्ट है, इन दोनों को हम कंपैरिजन करके देखें तो मैं हम मैं कहूँगा कि शॉर्ट रन कॉस्ट जो है हमेशा अगर वाई प्रोड्यूस करना है, ये हमेशा लॉन्ग रन कॉस्ट के बड़ा या बराबर होगा। क्यों बड़ा या बराबर होगा? क्योंकि शॉर्ट रन कॉस्ट जो आपका होता है उसमें आप कुछ फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को आप बदल नहीं सकते हैं, क्योंकि वो कंस्ट्रेंट होता है, वो बाधा होता है बदलने में। हो सकता है टाइम की वजह से आप उसका और अल्टरनेटिव बढ़ा खरीद नहीं सकते हैं या हटा नहीं सकते हैं। बट लॉन्ग रन कॉस्ट में आपको ज़्यादा कंट्रोल होता है, आप हर चीज़ को बदल सकते हैं। इसलिए मान लीजिए लॉन्ग रन कॉस्ट में आपको हर चीज़ को बदलने की सुविधा है और लॉन्ग रन कॉस्ट में कहिए कि एक चीज़ नहीं बदल सकते हैं, तो लॉन्ग रन में आप हमेशा मिमिक कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं कि शॉर्ट रन में क्या हो रहा है, तो इसलिए कॉस्ट जो है सो कम से कम बराबर होगा। लेकिन कभी-कभी आप लॉन्ग रन में अच्छा भी कर सकते हैं और अच्छा कर रहे हैं तो लॉन्ग रन कॉस्ट जो है आपका शॉर्ट रन कॉस्ट से कम हो जाएगा। उसी तरह अगर दोनों तरफ आप y से डिवाइड कर दीजिए तो short run average cost curve cost जो है हमेशा लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट से हमेशा ज़्यादा ही होगा या बराबर होगा, तो ये हमेशा आपको मिलेगा। सिमिलरली हम मार्जिनल कॉस्ट के बारे में कोई अभी बात नहीं कर सकते हैं, बेस्ड ऑन हमने जितना सीखा है समझा है। हम शॉर्ट रन में जो मार्जिनल कॉस्ट होगा और लॉन्ग रन में जो मार्जिनल कॉस्ट होगा उसको अभी हम कंपेयर नहीं कर पाएंगे। तो ये रहा डिस्कशन ऑन Cost Curve। हम अगले वीडियो में मार्केट इन्वायरमेंट की शुरुआत करेंगे। धन्यवाद।